कटीले तारों से घिरा हुआ है लोकतंत्र और सच को दिखाने वाले मीडिया पर ED छापे पड़ रहे हैं, सच बोलने वाले पत्रकारों पर एफआईआर हो रही हैं, किसानों के पक्ष में खड़े नौजवान कार्यकर्ताओं के ऊपर मामले बनाए जा रहे हैं, उनकी गिरफ्तारियां हो रही हैं। यह इस समय का सबसे बड़ा सच है जिस समय देश की संसद में किसान आंदोलन को एक नकारात्मक छवि में तब्दील करने की कोशिश मोदी सरकार कर रही है, उस समय हम पहुंचे हैं Singhu Border और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि मीडिया पर चाहे वो ED का हमला हो या फिर गिरफ्तारियां और एफआईआर, आखिर इन्हें किसान कैसे देख रहे हैं। किसानों का आंदोलन इस समय लोकतंत्र को बचाने के आंदोलन की सबसे बड़ी तस्वीर के रूप में उभरा है। मोदी सरकार को भीतर से हिलाता हुआ ये आंदोलन हर इम्पोर्टेंट मोड़ पर, हर अहम मोड़ पर लोकतंत्र को बचाने वाली तमाम ताकतों के पक्ष में खड़ा नजर आया है। जिस समय NewsClick पर ED रेड चल रही थी, उस समय तमाम किसान संगठनों ने, जत्थेबंदियों ने खुलकर इस ED छापों का विरोध किया था। जिस समय नौजवान दिशा रवि की गिरफ्तारी हो रही थी, उस समय भी इन किसान नेताओं ने इसका विरोध किया था। यानी जमहूरियत की लड़ाई बहुत व्यापक फलक पर लड़ी जा रही है।
देखियो, हम तो मीडिया के ऊपर क्या, हम तो दिशा रवि के ऊपर भी जो अटैक हुआ हुआ है उसको भी बोलते हैं भी ये भी बहुत एक जमहूरियत का कत्ल है। जो लोग सच बोलते हैं, जो स्टेट के खिलाफ सच्ची बात कहने की जरूरत रखते हैं, जब उनके ऊपर अटैक होगा तो हम वो हमारे लिए वो हम सच के हम पहरेदार हैं, जो हमारे लिए सच बोलने के लिए तैयार हैं, अगर उनके ऊपर अटैक होगा तो उनके लिए बोलेगा तो कौन बोलेगा, तो हम ही बोलेंगे। इसलिए हम तो उसके नवदीप के लिए भी हमने बोला है, हमने दिशा रवि के लिए भी बोला है, हमने जो भी पत्रकार को गिरफ्तार करके जेलों में बंद करती है सरकार, उनकी जबान बंद के जमहूरियत का कत्ल करने की कोशिश करती है, उनके लिए बोलते हैं और बोलते भी रहेंगे।
समाज के एक वो लोग हैं जो जिनका इस समाज पर कब्जा है, जो इस पर जैसे जिनका राजबाग है, वो एक वो लोग हैं, उनके साथ एक मीडिया उनके साथ है और दूसरा मीडिया लोगों के साथ है, वो किसान आंदोलन के पक्ष में है। पक्ष में होने का मतलब यह है कि किसान मांगें सही हैं गलत हैं, इसकी बजाय जो किसान या लोग महसूस करते हैं वो उस रियलिटी को लोगों के सामने लेके जा रहे हैं। तो ऐसे में एक पूरा सेक्शन है, काफ़ी बड़ा सेक्शन है, जिसने बहुत अच्छा रोल प्ले किया है। किसानों की आवाज़ बन के उन्होंने सोसाइटी को देश विदेश तक किसानों की आवाज़ को पहुंचाया है। तो उसमें जैसे कितने सारे वेब पोर्टल्स हैं, कितने ऐसे तो सोशल मीडिया पर किसानों के अपने पत्रकार बने हैं, किसानों के बच्चे अपने पत्रकार बने हैं, उन्होंने अपनी किसी ने कोई बाइट करके अपने फ़ोन पर करके डाली है। तो एक जो उससे थोड़ा बेहतर ऑर्गेनाइज्ड है, जैसे आपका NewsClick भी है, कारवां वाले हैं और कितने तरह के वेब पोर्टल वायर वाले हैं, उन सबने एक अच्छा रोल प्ले किया है किसानों की बात को सोसाइटी तक पहुंचाने का। और उसका इतना बड़ा इम्पैक्ट पड़ा है कि जो गवर्नमेंट का मीडिया है, जो खास करके हम बोलते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, जिनकी बड़ी टीआरपी है, बड़े चैनल्स हैं, उन चैनल्स को उनके जो झूठ को काउंटर करने का रोल प्ले किया है। तो वो इतना एक इम्पॉर्टेंट रोल है कि उसने किसान आंदोलन की जो स्ट्रेंथ है वो बनकर उन्होंने गवर्नमेंट को एक तरह बैक फुट के पे लेके जाने का रोल प्ले किया। इसलिए उनको भले ही बंद करना है, भले ही वो ED की रेड्स डलवा दें, भले ही वो किसी को अरेस्ट कर लें, किसी पर कोई ED का केस डाल दें या कोई और केस डाल दें। जैसे NewsClick पर उन्होंने जो हमने किया तो हमने तो अपनी अपने ज़रिए जितना कंडेम कर सकते थे उसको वो भी किया, और किसान ऑर्गेनाइजेशन ने भी उसको ऐसे लिया कि वो एक तरह किसान आंदोलन पर ही अटैक है, ना सिर्फ वो ED इधर पे है, NewsClick पर है, उन्होंने तो अब वो टूल किट वाला केस ले आए, वो भी क्या है ऐसे पेश करना शुरू कर दिया जैसे कोई बम बना लिया। तो रियल में तो हमने भी पहले टूल किट लफ्ज़ हमने भी अभी ख्याल में आया कि ये भी कोई लफ्ज़ है, फिर उसके बारे में पढ़ा, देखा कि जैसे किसान ऑर्गेनाइजेशन अपनी प्रचार के लिए अपने डिमांड्स को उनकी जो बेस बताने के लिए कि वो क्यों हम डिमांड कर रहे हैं, उसके लिए अपनी एक प्रोपेगेंडा जो मटेरियल है वो जारी करते हैं, इशू करते हैं। इसी तरह हम हैं, हम अपना जैसे मैं सुर्खली निकालता हूँ, मैंने एक मैगज़ीन अपना एक अंक इसी पर निकाला, एक किसान आंदोलन पर। तो ऐसे ही जब कुछ लोगों ने उसे ये बना लिया कि किसान किसानों का आंदोलन है, वो कैसे जेन्युइन है, उनकी डिमांड्स कैसे जेन्युइन है, कैसे कैसे सपोर्ट कर सकते हैं, इन चीज़ों को गवर्नमेंट ऐसे पेश कर रही है कि बहुत बड़ी जो कोई साजिश है, हाँ साजिश हो रही है।
साजिश हो रही है। तो आपको लगता है आंदोलन लंबा चलेगा?
देखो, ये दो बातें हैं। ये तो हमारे भारतवर्ष के जो आज की सरकार चल रही है, ये बहुत अच्छे तरीके से सोचती है कि हमने अपने देश को आगे बढ़ाना है, तो फिर तो ये सरकार के ऊपर डिपेंड करता है कि ये ये चीज़ें मांग भी सकते हैं, ये मान जाएंगे, मतलब मान जाएंगे। बहुत उम्मीद है कि, कि हमारा देश ऐसा नहीं है, सोने की चिड़ी कहलाने वाला देश है। ठीक है, हम आंदोलन कर रहे हैं, पर बहुत सी उम्मीद हम अपने देश के मतलब अभी मौजूदा सरकार पे करते हैं कि शायद इससे ज़्यादा आंदोलन को मतलब नहीं बैठाना चाहिए, उसको हमारी मांग पूरी करनी चाहिए। लेकिन ये आंदोलन बार बार खड़े नहीं होते, ये बहुत मुश्किल से आंदोलन हुआ है, जो हर की सोच इस पे बैठी, जो मैंने अभी कहा कि सत्तर साल से पीछे से ये दबते आ रहे हैं, पहली बार ये आज़ाद होने के बाद इतनी बड़ी आवाज़ बुलंद होके आई है, तो इसको आगे बढ़ाना चाहिए, इसको दबाना नहीं चाहिए। तो ये आंदोलन जेकर मतलब नहीं मांग मानी गई तो ये लंबा चलाने की हमारी सोच है।
जी,
हम आए हैं सोनीपत से, सोनीपत जिले से, ठीक है, गुहाने शहर से, गांव है, गांव में आए कथूरे तो।
क्या लेकर आई हैं आप?
हम लस्सी, दूध, आटा सारी चीज़ें अपने भैया खातिर लेकर आए हम जो यहाँ बैठे हैं उनके लिए, भाई खाए जाएंगे, भूखे नहीं मरने चाहिए। हम वहाँ से बना बना पहुँचा देते हैं, हमारे भैया खाते हैं, हम इस तरह आ रहे हैं।
अभी वो एकदम डिफेंस में है। बीजेपी अभी बड़ी बड़ी मीटिंगें करने लगी है नॉर्दर्न इंडिया के सभी, यूपी के, हरियाणा के, पंजाब के, उनके साथ अमित शाह और न, जो उनका जो बीजेपी का प्रधान है वो बैठ के करने लगा दो तीन दिन से। और ये एकदम इनको डर गए हैं कि अभी तो ये यहाँ बैठे थे दिल्ली के बॉर्डर में, अभी बड़ी बड़ी पंचायतें करने लगे और उन स्टेटों के आम लोगों को भी इन्हें बीजेपी के विरोध कर दिया। अभी आई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की इलेक्शन ही देखिए, अभी रिजल्ट आए हैं एक घंटा पहले, एकदम बीजेपी साफ है, उसमें दूसरी पार्टी आई है, हमको दूसरी पार्टी से कुछ मिल जाएगा ये बात नहीं है, लेकिन बीजेपी को हराने के लिए भी हमारा कोई एक्टिविस्ट नहीं गया वहाँ, ना ही वोट डालने भी नहीं गया यहाँ छोड़कर। लेकिन बात यह है, ये जो एक यानी इंटरनेशनल लेवल पर, नेशनल लेवल पर बीजेपी के एंटी मूव यानी फार्मर स्ट्रगल का बन गया है, बीजेपी के एंटी हमने मूव बना दिया, उसका जीत है वो। इसलिए ये मीडिया पर जो करना और ऐसे ED का करना, इसके पास दो तीन है। ये तो हमारे खुशकिस्मती है कि हम किसान लीडर हैं, अगर हम एमएलए एमपी होते तो कभी का अमित शाह हमको खरीद लेता। इसके दो तरीके हैं, पहले खरीदेंगे, नहीं तो फिर सीबीआई को यूज़ करेंगे, नहीं तो फिर ED को यूज़ करेंगे, उसके बाद ऐसी कोई और एजेंसी जो है एनआई से नोट्स निकालेंगे। ये ऐसे ही मीडिया के साथ, NewsClick के साथ किया। बहुत यानी हम कंडेम ही नहीं करते, हम NewsClick के साथ हैं, उनके समर्थन में हमें प्रोटेस्ट भी करना पड़ेगा तो अपने प्रोटेस्ट का हिस्सा बनाएंगे उसके विरुद्ध जो हुआ है उसके विरोध में।
आ, कविता, आप बहुत समय से किसान आंदोलन, किसान मुद्दों पे सक्रिय हैं। दो चीज़ें, जो लोग भी जुड़ रहे हैं किसान आंदोलन से उन पर हमला है, जो मीडिया किसान के पक्ष में खड़ा है उस पर हमला है, जो एक्टिविस्ट खड़े हैं किसान के पक्ष में उन पर हमला। कैसे देखती हैं इसको आप?
ये आ, बिल्कुल साफ है कि सरकार बहुत डरी हुई है, सरकार जनता से डरी हुई है, लोकतंत्र से डरी हुई है और आ, वो जो ग्रास रूट्स अपवर्ड जो मूवमेंट खड़ा हो रहा है उसको दबाने के कोशिश में आ, वो जो अलग अलग अस्त्र आ, वो यूज़ कर सकते हैं उसको यूज़ किया जा रहा है। और आ, हमने देखा है इंडिविजुअल जर्नलिस्ट को भी जेल में डालने का काम और NewsClick जैसे मीडिया हाउसेस के ऊपर रेड्स करने का काम। ये क्लियर है कि सरकार नहीं चाहती है कि यहाँ के जनता की आवाज़ एम्पलीफाई होके बाकी जनता के पास पहुँचे। उनको पता है कि अगर ये होगा और लोग इस मूवमेंट के साथ जुड़ने लगेंगे और लोग कहने लगेंगे कि ये सरकार के पास कोई एक्सक्यूज़ नहीं है आज के दिन इस आंदोलन को इतना लंबा खिंचाने का। और ये भी क्लियर है कि सरकार आ, ऐसे लोकतांत्रिक प्रोसेसेस से ही डरती है, क्योंकि आ, वो जो आ, इस देश को चलाने का तरीका अपनाना चाहते हैं उसमें लोकतंत्र के लिए जगह छोड़ना नहीं चाहते हैं।
लड़ाई क्या लंबी है, इतने दिन तक हल क्या निकलेगा?
हल तो ज़रूर यही निकलेगा कि जो लोग इतने आशा के साथ, इतने डिटर्मिनेशन के साथ और इतनी शांति के साथ जो इधर तीन महीने लगभग बैठे हैं, उनके डिमांड्स तो सरकार को फुलफिल करना ही पड़ेगा। और करते वक्त ना हमको कहना है ना उनको कहना है कि ये हार गए ये जीत गए हैं, सिर्फ लोकतंत्र की जीत के बारे में ही हम सबको बात करनी पड़ेगी।
देखिए, गवर्नमेंट बिल्कुल बौखला गई है। उसने मीडिया समेत बहुत सारे ऐसे लोग जो हमारे आंदोलन के साथ जुड़े हुए हैं, किसी ने किसी तरह की हेल्प की है, कोई लंगर लगा रहा है, कोई और मटेरियल लेके आ रहा है, तो उन सबके ऊपर गवर्नमेंट जो है किसी न किसी तरह से अपना शिकंजा कस के लोगों को डराने धमकाने की कोशिश कर रही है। उसी तरह मीडिया में भी, मीडिया में जैसे अभी हम देख रहे हैं कि कैसे ट्विटर से जुड़े हुए लोगों को ऊपर एक उन्होंने केसेस फ्रेम किए हैं, और साथ ही जैसे दिल्ली का मीडिया है, <clears throat> न्यूज़ क्लिक हाउस है, उस पर रेड्स का पिछले दिनों से जो चल रहा है। सिमिलरली जो भी जैसे हम देख रहे हैं कि इधर नेशनल मीडिया के जो लोग आने की कोशिश करते हैं उनको प्रॉपरली हमें कवर नहीं कर, की, करने दिया जा रहा। तो ये जो तमाम हमले हैं जो डाइसेंट को डराने धमकाने और आंदोलनों से दूर करने की जो कोशिशें हो रही हैं, हम संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से इसका पूरी तरह इसको कंडेम करते हैं और ये डिमांड भी करते हैं और ये चेतावनी भी देते हैं, अगर नहीं ये रुका तो इसके खिलाफ लोगों की आवाज़ और ऊंची उठेगी।
एक सवाल, आगे की दिशा क्या होगी? तेईस, बाईस, तेईस तारीख से जनवरी से कोई ऑफिशियल वार्ता नहीं है और संसद में प्रधानमंत्री और पूरी सरकार किसान आंदोलन को सिरे से नकार रही है, उसमें आगे आपको क्या लगता है क्या रास्ता होगा?
देखिए, हमारे लिए तो आंदोलन करना, आंदोलन करना, आंदोलन आगे ले जाना, यही हमारी रणनीति है। इस आंदोलन को जैसे हमने पहले भी पूरे देश के पैमाने पर फैलाया, इसको और थोड़ा इंटेंसिफाई करना और ज़्यादा लोगों को इसमें इन्वॉल्व करना। बहुत बड़ी बड़ी किसान पंचायतें हो रही हैं, उन पंचायतों को और बढ़ाना। ये जो बॉर्डर्स के ऊपर हम बैठे हैं, बॉर्डर्स के ऊपर बेशक किसानों को बहुत काम के समय आ रहा है, इसके बावजूद भी एडजस्ट करते हुए किसानों का बड़े पैमाने में यहाँ आना और उनका कोई ना कोई इस तरह से संघर्ष के डिफरेंट जो रूप हैं उसमें डालना, ताजो सरकार का जो दबाव है सरकार के ऊपर वो बने और किसानों के मुद्दों को हल किया जाए।
मीडिया पर हमले हों या किसान आंदोलन के समर्थन में उतरे नौजवानों पर हमले, जिस तरह से दिशा रवि पर हमला हुआ, जिस तरह से तमाम पत्रकारों पर केस हुए, मीडिया घरानों पर ED रेड हो रही हैं, उससे एक बात बहुत साफ है कि मोदी सरकार को इस बात का बहुत डर है कि किसान आंदोलन का सच, इसकी मजबूती ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ना पहुँचे। और शायद यही वजह है कि किसान नेता से लेकर आम किसान बहुत मजबूती के साथ, सच के साथ खड़े हुए हैं।